इसमें कितने बच्चे ऐसे हैं, जिनको फैक्तर करना नहीं आता है गुडंखंड नहीं आता, क्या आप उसमें से हैं? कल्पना बैभो, गुड इबनिंग बच्चों, क्या आप गुडंखंड करना जानते हो? वेटा, क्या आप गुडंखंड करना जानते हो? इंग्लिस में बात करें तो चलो ठीक है तो हम बात करेंगे आज आपका लाइब नंबर पता नहीं कौन सा है मुझे देख लेने दो आज लाइब नंबर आपका 19 है 19 नंटीन नंबर क्लास है तो बेटा क्लास नाइन्थ का आपका मैथ है ये एंसी आर्टी एकसर साइज है जो बच्चे बुक लिये है टू पॉइंट फॉर है कुश्चन नंबर फॉर है ठीक है कह रहा कि गुड़नखंड कीजिए गुड़नखंड कीजिए मतलब हमें फैक्टर कालना है क्या करना है फैक्टर कालना है रूभी दुभेदी जी आरहा आपको ठीक है अच्छी बात है हर भरर्सीत बीटा आ रहा है ूर्ट्स अप्या दो आ रहा भी या तुनको भी चलो carn को समझो पहला पार्ट देखो फार्स्ट 12x का स्क्वायर माइनस 7x प्लस वन इसके गुड़नखंड क्या होंगे आप लोग बताओ पताइए कितना होगा इसका गुड़नखंड आ जहां पानी भी नहीं है और आगे बोल क्या सकता हूं है देखो जिनको नहीं आ रहा है बिल्कुल भी उन्हें टैंसरां यह लेना है मैं उन्हें बता रहा हूं ठीक है ऐबकर किया कि अगर आपको नहीं और डांट वरी मैं बताओंगा अँ इस है कि आत्शलों ठीक है कि आपको मतलब गश्याए है अभी यहार माद में आप लोग मुझे बताव इसका फैक्टर क्या होगा बेटा, इसका फैक्टर तुम कर सकते हो ना हम सब औको पता है इसका सब्सक्राइक कैसे करते हैंगे छुर्ण इसका क्या है गुड़नखंड है क्या है गुडन खंड है अच्छा आप लड़के हैं मुझे नहीं पता था यादो जी कि आप लड़के हैं मुझे लग रहा था कि आप लड़की हैं चलिए ठीक है अच्छी बात है जो भी है हैं तो कुछ ना भाई दोनों में से तो कुछ ना कुछ है यह है चलिए इसको फैक देख लेना भेटा ठीक है चलो आइए समझ गए तो कुछ आपको यह काम करना है इसको करने है एक ठीज़ी और समझना है जासे देखो यह question है यक्स का square प्लस 7x प्लस 10 अगर इसके मैं factor पूछ हूँ तो आप कैसे करोगे चेतन आनंद समझ में आ रहा है यह question मेरी खोपड़ी के पीछे वाला मत देखो तुम इसको देखो देखो मैं समझा रहा हूँ पच्चा बीच वाला जो पद है उसका हम गुडांक लेते हैं जैसे इसमें सेबन है और जो light वाला आपका constant होता उसको पकड़ते हैं तो हमारी कोशिस यह होती है कि कोई दो ऐसे अंख में मिल जाएं जिनको अगर हम गुडा कर दें तो यह आ जाए दस और अगर जोड़ दें तो साथ आ जाए तो तुम लोग मुझे यह बताओ बेटा कि वो दो संख्या कौन सी हैं जिनको जोड़ दें तो अंकर जी बताईए और वो कौन कौन सी दो संख्याय हैं ऑशी अज लाइट बहुत धीमा हैं बड़ा काला काला दिख रहे हैं बजती हो रही ना लाइट बहुत धीमी आज अरे उतना गोरे नहीं हैं जितना दिखते हैं तुम लोग को मैं उतना बनाया रहता हूं चलो कुछ सही हुए ना ठीक है हाँ पांच और दो ठीक है बहुत अच्छे बेटा है बेरी गुड ओके तो पांच और दो होगा ना यानि हम पांच में दो को जोड़ेंगे तो साथ हो जाएगा पांच में दो को गुड़ा करेंगे तो दस हो जाएगा तो बस हमें यही तो चाह यही चाहिए था बेटा यही चाहिए था तो अब हम साथ की जगा पर पांच और दो रखेंगे किया रखेंगे साथ की जगा पर पांच और दो रखेंगे तो यह हो जाएगा yaks का इस्कोायर प्लस यह 5-2 x 10 पहले बता इतना समझ में आया देखो जो चैप्टर अगर तुम लोग ध्यान से नहीं पढ़ोगे तो हम इसको इतना स्पीड में खतम करेंगे ना कि तुम देख भी न पाओगे कब खतम हो गया और अगर प्यार से पढ़ोगे इमानदारी से तो मैं बहुत प्यार से पढ़ाऊंगा साला कोई जायेगा नहीं इंटरनेट समस्या कि देखो भी या थोड़ा सा इंटरनेट की समस्या हो गई है कि पच्चों इन्वर्टर आ गया है लेकिन फिर भी यह जहलवा रहा है अभी अभी लगता है तुरंत लगेगा लेकिन समस्या क्या है न अभी लगा नहीं है यह लाइट जब एक बार जैसे डिप हुई तुरं कि तुरंत वाई फाई बंद हो जाता है और इसवजह से आपका क्नेक्सन कड़ जाता है समाज रह ना है यह समस्या किसकी है कि email लुद कि है इंटरनेट जैसे कड़बढ हो था तुरंत चला जाता है तो वह अग से नहीं होगा आज ये मेह लास्ट जितना तरब्वाना आज यह तड़ पाले बिटा कल से ऐसा नहीं होगा कल से ऐसा नहीं होगा कल से ऐसा नहीं होगा सब सिट अब हो जाएगा जो भी समस्याएं हैं चलिए वह कुछा ल awb द्के जाना नहीं कोई जानाना नहीं ना बहुत मारेंगे लतिया मारेंगे किजान लो जरो देखो तो यह क्या किया मैंने I अट्वाग में तोड़ा मपन्दे पद को दो भाग में तोड़ा और इस्तरह से आपका पांच धन दो आया अब क्या करेंगे अंदर में गुडा करके कामन ले लेंगे यह क्या करेंगे मुर्पल करके कामन ले लेंगे इसमें कि along को कोई समस्या है तो बतादो किसी को कोई परिसानी नहीं होगी वो मुझे पता है चलो, ठीक है इर्फान अंसारी समझ में आ रहा है ठीक है बहुत अच्छे, very good अब इन दोनों में common लोगे इसमें भी common लोगे जिनको ना समझ में आएगा, मैं उन्हें बताऊंगा tension मत लेना तुम, बिल्कुल tension मत लेना, ठीक है तो बेटा इसमें यक्स common ले लोगे, तो यक्स प्लस 5 बचेगा, इसमें प्लस 2 कामन ले लोगे, यक्स प्लस 5 बचेगा, जो दोनों में common है उसे एक बार लिखते हैं और जो दोनों common अलग अलग था उसे जोड़ के लिख देते हैं ये आपका हो गया finally answer ठीक है, ये क्या हो गया आपका finally answer हो गया तो आपकी कलास आज सेयर नहीं हुई है इस वज़ा से बच्चे बहुत कम हैं, तो बाबु आप लोग एक काम करो, इस कलास को सेयर कर दोना है, आरकोश्चन लिख लो ये पहला हो गया आपका गुड़नखंड ये किताब का सवाल नहीं है ये मैं आपको गुड़नखंड सिखाने के लिए बताया हूँ आज की कख्चा 9 की लाइब कलास सामको साड़े साथ बज़े से सुरू हो गई है आप लोग तुरंट जुड जाएं ठीक है तो मैंने टेली गराम में भेज दिया है तुरंट आ जाएंगे बच्चे फटा फट डॉन्ट वरी चलो थीख है बटा चलो ओके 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 डलो इस ये इंटरनेट नहीं चल रहे है का इसका चलो ठीक है तो सभी बच्चे कलास को लाइक भी करो बाब वह ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार हां कुश्चन हो गया आगला कुश्चन पर चलो सिकेंड कुश्चन पर चलते हैं सिकेंड कुश्चन आप लोग देखो ध्यान से यह हो गया यह बताओ सबको समझ में आया बोलो यस अब को समझ में आया यस यस चलो अब इसी तरह से आप एक और देख लो तब फिर हम इसके बारे में बात करेंगे जो आपका किताब वाला प्रस्ण है क्योंकि हमारी कोश्चिस है जो बच्चा कमजोर है उसको भी आ है हमारी यह कोशिस है इपटा इस स्क्रेंसाट ले लिया करो ठीक है ईसक्रेंसाट ले लिया करो बैटा संजीत कुमार बी बैक समझ में आ रहा है न आ रहा है न चलो question number second समझो, बड़े प्यार से समझो देखो, ये है y का square और plus 11x plus 24 बिटा देखो, इनके दो factor करोगे तो कितना आएगा, मुझे ये बताओ जल्दी बताओ नहीं, आज के बाद कोई समस्या नहीं आएगी आज ये last समस्या है आज ये last समस्या है internet वाली, क्योंकि internet भी हम दोनों recharge रखेंगे, और आपका light disconnect होने नहीं पाएगी, एक भी second तो कुछ नहीं होगा बगवान सुक्र करें कि हम सलामत बने रहें बस, कितना दूआ बना के रखना, हम वकी हम ना रहे तो फिर कोई बात ही नहीं है रोशन बेटा पढ़ लो रोशन कुमार बोलू कर दीजिए हमारा भी तुम पढ़ने आग बोलू कराने आयो पढ़ लो यहाँ बोलू किसमत वालों का होता है बोलू नहीं है, बुलू है सबका नहीं होता है चलो अरे ये एक है चर रहे है गयार देखो यहाँ पर अगर वाई है तो यहाँ भी वाई रहेगा यहाँ पर यक्स है तो यहाँ भी यक्स रहेगा ठीक है? बहुत अच्छे सबसा जब पहला जबाब अभिलास कुमार ने बताया है अभिलाज कुमार एके तुम्हारा गलत है रेनु चोधरी ठीक है सिवम रूद्र परताप सिंग ठीक है बिटा बेरी गुड चलो तो ये आपका हो जायेगा भाई साहब ग्यारा को हम लिख सकते हैं आठ धन तीन देखो कुछ बच्चे पांच और छे बता रहे हैं तो बेटा देखो पांच और छे तुम 11 तो कर लोगे लेकिन पांच और छे का गुड़ा करोगे तो ये तीस आएगा जो कि हमें तीस नहीं लाना है हमें 24 लाना है ठीक है समझ रहो ना नरेश बेटा तुम बहुत नजर में चुब रहे हो मेरे पढ़ लो बाबू पढ़ लो राजा पढ़ लो खालतू का चैटिंग पैटिंग ना करो पढ़ लो तो हो गया ये अब देखो सीधा सा है मैंने कुछ नहीं करा इसमें भाई साहब कुछ नहीं करा मैंने y का square ऐसे लिख दिया 11 को मैंने 8 प्लस 3 लिख दिया यह y बच रहा था चच्चा को इनके बगल में लगा दिये पीछे और यह प्लस ऐसे लिख दिये 24 को ऐसे लिख दिये पूरे इज्यत और मान सम्मान के साथ ठीक है उसके बाद क्या करा है हमें ने y का square ऐसे है प्लस 8 का y में गुड़ा किया बेटा तो यह 8 y हो गया प्लस 3 का y में गुड़ा किया 3 y हो गया प्लस 24 देखो exercise 2.4 का question number जो 4 था है 4 number question करने के लिए बेटा यह समझना जरूरी है अगर तुमें यह आएगा तभी तुम 4 number question कर पाओगे नहीं तो नहीं कर पाओगे इसलिए मैं इसको पढ़ा रहा हूँ जिन लोगों के मन में खुजली मच रही है कि काउन सा किताब का है काउन सा question है वो थोड़ा खोबड़ी मपानी डाल के तंड़ा कर ले अब इन दोनों में common लोगे इन में common लोगे इन में अच्छा जिनको common लेना नहीं आथा बेटा यहाँ समझे लो थोड़ा सा point point समझाता हूं यहां देखो जैसे अगर मैंने तुम्हें कहा कि बच्चा यहाँ पे common लेलो common का मतलब समझो कामन का मतलब समझो, समझो, समझो यह बताओ बच्चा, हमारे दूइनों हाथ में का का है दिख रहा है तुम्हें, कुछ दिख रहा है तो कोई ऐसी वस्तु है जो दोनों में है क्या दिख रहा है तुम्हें, कुछ दिख रहा है सभी बता न हमने एक pen लिया है, marker लिया है, ink लिया है और marker लिया है, अगर मैं तुमसे common पूछूँ कि दोनों हाथ में क्या है कौन सी ऐसी वज्टू है जो दोनों में है नाबया, pen गलत है या सराज सिंग, गलत है तुम्हारा भी गलत है मारकर कोई बता रहा है, रभी देखो, ये pen है गदाहों, ये marker है तो तुम जो इनको pen बोल रहे हैं, वो marker समझ ले इसे pen मत बोलो तो दोनों में जो common है बेटा, वो है marker marker जो board पे लिखा जाता है, ये चचा लो common है, इनका color अलग है भले लेकिन काम एक है उसी हाथ में चलते हैं, लेकिन ये स्याही और ये pen ये दुनों अलग अलग बस तू हो गई लेकिन marker एक हो गई, तो marker क्या है common है समझ मैं, common का मतलब यही होता है अब इस से ज़्यादा अच्छा तुमें कौन समझाएगा इस से ज़्यादा अच्छा तुमें कौन समझाएगा चलो, समझ गए ना तो इसमें क्या है, इसमें उसी तरह से अगर तुम देखो तो क्या common है इसमें क्या common है पेटा इसमें जो है y common है क्योंकि इसमें भी y है, इस पद में भी है इसमें भी है तो इसमें जब तुम वाई कामन लोगे तो क्या बचेगा देखो कामन का मतलब समझ लो चाचा इधर देखो समझो समझो इधर कामन का मतलब समझो अगर मैं तुम से इसमें बोलू कि वाई कामन लेलो तो वाई कामन लेने का मतलब यह हुआ क्या यह वाई इंट न देखो बेटा y2 को हम y into y कर सकते हैं, 8 y को हम 8 गुरे y कर सकते हैं, common लेने का मतलब है कि हम y common लिए मतलब y से इनको सबको भाग कर दिये, common का मतलब सिर्फ भाग होता है, तो y से y कट जाएगा बच्चा, यह वाई से वाई कड़ जाएगा बेटा तो बच्चा कहा बच्चेगा राजा यह वाई बच्चेगा यह आठ बच्चेगा यह बच्चेगा समझ में आए सबको ना सबको समझ में आए ना तो यहां पर क्या होगा वाई कामन होगा तो वाई प्लस आठ बचेगा अब मत मुझना तुम कैसे बच रही है कितना अच्छा इसका पोश्ट माडम कर दिया हड़ी हड़ी अलग करके दिखा दिया फिर भी तुम न समझो तो फिर भगवान नराज है तुम्हारे स्क्रेंसार्ट ले लिया करो जैसे बात पूरा हो जाए क्योंकि मैं मिटाने में देर नहीं करता हूँ बनाने में टाइम लगाता हूँ मिटाने में नहीं चलो अब तुम्हें अगर कोई समस्या है तो फिर बताओ जुरूब इंटरटेन्मेंट बेटा समझ में आ रहा है सभी बच्चे कलास को लाइक कर दो बीना देर करें तुरंत कर दो भाई इसमें भी यही बचेगा बेटा देखो गुडनखंड में एक खासियत है कुछ भी कॉमन लोगे तुम दोनों कोश्ठक में एक समान पद आएगा जो इसमें आएगा वही इसमें भी आएगा जो इसमें आएगा वही इसमें भी आएगा दोनों में पद वही आएगा ठीक है तो जो दोनों में कॉमन है उसे एक बार लिख देते हैं और वाई प्लस तीन जो एक सिंगल सिंगल कॉमन था उसे जोड़ देते हैं आंसर हो गया ठीक है वाटसप यादो तुम्हारा चल नहीं रहा इंटरनेट अब तुनको ना उठा उठाक पटकेंगे जाने लो पटकेंगे उठाके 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 पट जाया का कोपड़ी जाने लो पढ़ लो चुप चापया तो कुछ ऐसे ऐसे गदहें हैं ना मलिच छटाइब के ना जिनको ना नहाना न दोना है आंक से सही दिख रहा नहीं की चल उचल लगा है अब उनको लग रहा एक बफरिंग क अच्छा इस एक लिक लिये ह Grade के मिटादे है जिस राज समझ में आरा अबता भी संकर समझ में आ रहा है अक्षय कुमार थि क्रमेश गुर्जर हां मिलेगा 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 जलो जो बत्चे तडपढा रह हैं कमेंट नहीं कर पा रहे हैं बेटा देखो वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें और बीना चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट नहीं कर पाऊगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिसे कमेंट कर पाऊ चलो तो यह हो गया अब हम चलेंगे मेन कुश्चन पर देखो अब थोड़ा सा मैं तुम्हें समझाऊंगा इसमें यह वाई अकेला है इसमें यह बिटा अकेले नहीं है जोड़ीदार है यह दूइनों परानी है यक्स तो है लेकिन इनके साथ बारा भी है तो इसमें दूइनों परानी है यह अकेला है मतलब यह कुह आरा है इस साधिस होता है समर्भी गए ना देखो समझो इसमें तो हम यह कहते थे कि बीच वाले पद को तोड़ देना बाकी तुमें कुछ नहीं बताते थे बाकी कुछ नहीं बताते थे जैसे लोगों को पहले लगता है बही साधी करना बड़ा मज़धार चीज होता है लेकिन गर में कितनी कलहबाद में होती वो तो बाद में पता चलता है तो वही हालात इधर है पिलहाल हर जगा नहीं होती है उसको ज़्यादा गहराई से मत सोचो पहले इधर पड़ो तो इसमें क्या है इसमें 12 है लेकिन दिख रहा है बाहर इसका बीच का पार्ट तोड़ने के पहले हम इस 12 को पकड़ के 1 में गुड़ा करते है लेकिन वो चीज किसी से बताते नहीं गुड़ा करें जैसे अंदर का अपने दर्द जो है अंदर अंदर समझते हैं क्या पीड़ा है कुछ ऐसे भी दर्द होते हैं जो किसी को सेर नहीं कर सकते हैं तो वैसे यहां पर होता है यह 12 का 1 में multiple करेंगे लेकिन उसे हम खुद समझेंगे अपने में ही कहीं लिखेंगे नहीं कि मैंने किया है तो 12 एककम कितना हो जाएगा 12 यानि हमें क्या करना है बाबा गुड़ा करने पर 12 लाना है गुड़ा करने पर 12 लाना है और यहां पर प्लस है न यह ध्यान देना है यहां पर प्लस है तो जोड़ने पर जोड़ने पर 7 लाना है अब बताओ कोई ऐसा दूई गिंती है गुड़ा करने पर बारा आए जोड़ने पर साथ आए मुझे तो नहीं लग रहा होगा कोई ऐसा दूगिंती है गुड़ा करने पर बारा आए जोड़ने पर साथ आए देखो रेनू चोधरिया बता रही वाह बहुत अच्छे रीशू तिवारी बेरी गुड लोग तो एकदम नंबर एक पे हो ठीक है थीक है तो यह बच्चा हुई जाएंगे तीन प्लस चार तो तीन प्लस चार यह आपका हो गया जो आपका मुख्य पार्ड था वो आपने खोज लिया कि यह चीज समझ गए ना यह थोड़ा अलग है कुईश्चन उससे इसलिए मैं बोला इसलिए मैं बोला कि मैं पहले इसको नहीं करवाओंगा पहले उसको करवाओंगा जिससे तुम थोड़ा समझ जाओ तो बेटा इनको ऐसे लिखेंगे 12 को ऐसे ही लिखेंगे यह 12x का स्क्वायर ऐसे ही लिखेंगे माइनस 7 को 3 प्लस 4 लिखेंगे इंटू x प्लस 1 ठीक है यह हो जायागा 12x का स्क्वायर माइनस यह गुड़ा करोगे 3 का x में तो बेटा यहां माइनस है ध्यान रखना अगर कोश्ठक के पहले माइनस है ब्रेकट के पहले माइनस है तो ब्रेकट खुलने पर अंदर के चिन बदल जाते हैं अंदर के चिन क्या होते हैं बदल जाते हैं तो माइनस का यह 3x रहेगा क्योंकि 3 का x में गुड़ा होगा और फिर यह प्लस है अंदर में क्या था प्लस था शुरू में माइनस होता तो अंदर का चिन बदल जाता है तो यह 4X हो जाएगा जब 4 का X में गुड़ा होगा और यह प्लस 1 वैसे उतर जाएगा जिनको यह नहीं आ रहा है वो बेसिक मैथ पढ़ें वी आरे स्टडी लाहबाद चैनल पर रात के 9 बजे से बेसिक मैथ होता बेटा अभी इस समय बंद चल रहा है हो सकता 15 अगस तक फिर से सुरू हो जाए तो रात के 9 बजे तुम बेसिक पढ़ना बीना बेसिक के यह होने वाला है नहीं और तुमें कुछ आएगा है नहीं तो बेसिक आना चाहिए इन दोनों में common लेंगे 3x तो इसमें बेटा बचेगा 4x और इसमें क्या बचेगा बाबू इसमें इसमें तुम माइनस का क्या करोगे 1 common लोगे तो 4x माइनस का 1 बचा एक बात ध्यान देना दोनों में बराबर बराबर कोश्ठक में बचना चाहिए कुछ अलग नहीं बचना चाहिए पर मोद अलेक्ट्रिकल जी समझ में आ रहा कुछ की नहीं एके अनूप, नाब्या गुपता, नवनीद कुमार जिनको बेसिक नहीं आता बाबू उन्हें समस्या होगी जिनको बेसिक आता उन्हें कोई समस्या नहीं होगी चलो अब इसका फाइनल आंसर उपर लिख देंगे अच्छा जितने बच्चों को समझ में नहीं आया वो इमानदारी से नो लिख के कमेंट करें यन ओर नो हम जान जाएंगे कि कितनों को नहीं आया जो कक्षा नो में है सिर्फ वह ही करेंगे बस बाकि दूसरी पढ़ाई करने वाले बच्चे कमेंट नहीं करेंगे कि इसको नाया कोई है जिसको नाया कोई गदहा है इतना बड़ा कोई गदहा नहीं है सब गोड़ा आप अगर सिस्टम से पढ़ोगे रोज पढ़ोगे आने लगेगा कोई बड़ी बात नहीं है चलो ठीक है अब इसका मतलब यह नहीं गदहा बोल रहे हैं तुम बताओ बेना करो अपनी बीमारी छुपाओ नहीं यह बढ़ जाएगी तो फाइनल अंसर आएगा आपका यह 3x-1 यह आपका अंसर हो गया फाइनल वाला ठीक है बेटा यह फाइनल अंसर हो गया किताब से उत्तरमाला मिला है लो मिल रहा है कि नहीं दिमांसु बर्मा तुमको काहदार दो रहा बेटा है दिमांसु बर्मा और मनीस मनीस मनी समझ में आ रहा है चलो लिख लो लिख लो फटा फट लिख लो लिख लो दूसरी बढ़ाई वाले क्यों नहीं चलो लिख लिए तो यह आपका फाइस्ट पार्ट हो गया अच्छा मुझे एक बात बताओ इसमें से कितने बच्चे बुक लिए है नाइंथ की जो बच्चे नाइंथ की बुक लिए है वो यह लिख के कमेंट करें तो यह को दूसरी पढ़ाई वाले क्यों ना बोले मैं इसलिए बोला क्यूंकि जिस बच्चों के टार्गेट करके यह पढ़ाया जा रहा है विशेस रूप से उनके लेबल का है ठीक है आप अगर कोई और पढ़ाई कर रहे हैं तो हो सकता आपके लेबल से अलग हो तो फिर हम आपको यहाँ पे नहीं समझा पाएंगे ना आपका कलास अलग से होगा उसका देखो समझो अगला तो बच्चा बुक हो लिये हो तुम लोग ठेक है अगला है टू एक्स का स्क्वायर प्लस सेबन एक्स प्लस तीन इनके गुड़न खंड करके कोई बताएगा मुझे कितना आएगा जल्दी बताओ कोई भी एनिवन बता दे कितना आएगा कितना आएगा बाब उजल्दी बता दू तो एक मिनट में कितना आएगा कितना आएगा कितना आएगा कितना आएगा कितना आएगा देखने दो साई चल रहा है देखो बच्चा इसमें तुम तू का थ्री में मल्टिपल करोगे छे हो जाएगा गुड़ा करने पर छे आए जोड़ने पर साथ आए गुड़ा करने पर छे आए जोड़ने पर साथ आए देखो गुड़ा करने पर छे क्यूं आएगा क्योंकि पर 6 आए एंड एडिशन करने पर 7 प्राप तो हो तो वह नमबर हो जाएंगे आपके 2 और 3 कि दूए और 3 करोगे दद्धा तो दूतियां इच्छा तो हो जाएगा लेकिन दूतियां पांच हो जाएगा हमें जोड़ के साथ लाना है गलत है तो वह हो जाएगा छे और एक हो नहीं गया जोड़ों के साथ हो जाएगा गुड़ा करोगे तो छबर रहेगा तो यह था इसका फंडमेन ठीक है कि वी जे सी मेयत बिल्कुल नाहीं आती बेटा देखो इंकवारी के लिए नमबर दीया ना बाबू इंकवारी के । उस पर कंटैक्ट करो मेयत बिलकुल आने लगेगी चलो तो 2 एक्स काई स्कॉ Emmanuel प्लिस देखो 7 एक्स जहां पस तो ये 2X का स्क्वायर प्लस 6 का X में मल्टिपल 6X प्लस 1 का X में तो X प्लस 3 फाइनल में आगे बढ़ोगे इनमें दोनों में common होगा तो बिटा देखो इसमें 2X common लोगे तो X प्लस 3 बचेगा इसमें 1 common लोगे X प्लस 3 बचेगा common लेना मैं सिखा दिया हूँ नहीं तो कुछ दो गरी आ रहे हूं मन कैसे होई जा रहा है common लेना मैं सिखा दिया हूँ इनमें common लिया गया है और ये छुटके चच्चा में common लिया गया है लिख लो इसका final answer हो जाएगा X प्लस 3 जो दो बार आया एक बार हो जाएगा और ये दूई X और ये प्लस 1 ये answer हो गया उत्तरमाला मिला लो भाईया मिल रहा है कि नहीं मिला लो मिला लो 2.4 question number 4 का second 2.4 question number 4 का second part है X प्लस 3 दूई X प्लस 1 ठीक है चलो सबको समझ में आया ना बाबू सबको समझ में आया सबको समझ में आया ना लिख लो इस screen shot ले लो चलो आज बहुत कुछ सुख गया है देरे देरे ताजा हो रहा है अब एक काम करो तुम लोग अब इस क्लास को पहले लाइक करो नहीं तो मैं नहीं पढ़ाऊंगा अब अब मेरी आतमा जवाब नहीं दे रही है दुख हो रहा इसे दो मिनिट का टाइम है सभी बच्चे लाइक करो दोस्तों को सेयर करो मैं इसमें पानी मंगा लेता हूं क्योंकि पानी के सिवा और कुछ है नहीं जिन्दगी में तुको ठीक है एक मिनिट रुके रहो पीतेन ये पानी ले आओ थोड़ा से चलो ठीक है आगे देखो आगे देखो यार बड़ी समस्या आज काफी गर्मी है ना यहाँ पे तो दिक्कत हो रही थोड़ा सा चलो कर दिये सभी अभी नहीं करा सभी जल्दी से लाइक करो देर ना करो बिल्कुल एक को सिकंड का देर ना करो और अपने वाटसअप में सेयर करके आओ बाबू ठीक है दस बच्चों ने लाइक किया मेरे कहने के बाद है आपको समझ न चाहिए अभी हमें और पढ़ना है कम से कम आदा गंटा कम से कम एक गंटे से नीचे कलास नहीं होनी चाहिए साबड तोड पढ़ते रहो टेंसन मत लेना बिल्कुल समझ में आने की भरपूर गारंटी है पूरी हंडेट परसेंट गारंटी है समझ में आएगा बस कलास को इमानदारी से देखना यहां से अंदर से आएगा देखो समझें चलो देखो परमोध आरा समझ में मनोज सिंग जहां जी मनोज आ रहा है हरसित जैसा तू सोचता है मेरी जान हर कोई वैसा नहीं है और तू यह सोचता है कि हर किसी को पसंद आ जाए तू इंसान है पैसा नहीं है वाँ भाई हरसित जीने लिखा एक बार फिर से पढ़ने तो मुझे काफी अच्छा लग रहा है जैसा तू सोचता है मेरी जान हर कोई वैसा नहीं है और तू यह सोचता है कि तू हर किसी को पसंद आ जाए तो तो इंसान है पैसा नहीं है भाई दिल वाली बात लिखा है आपने तो क्योंकि पैसा हर किसी को पसंद आ जाता है लेकिन इंसान हर किसी को पसंद नहीं आता है लेकिन बेटा इंसान जिसको पसंद आ जाता है फिर उसे सब कुछ पसंद आ जाता है समझ रहो कि नहीं उसकी बुराईयां अच्छाईयां में बदल जाती चलो ठीक है बहुत अच्छे कितना कमाल का काम की है देखो ऐसे करो कुछ अलग तुम लोग तो बैट के मूँ ताक रहे हो कुछ सेरे साहरी बोलने जाओ तब भी सही है बीच बीच में कि गर्मी में थोड़ी राहत मिलेगी चलो दिल को थोड़ा सुकून मिलेगा तो यह हो गया अब देखो अगले कुश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं थार्ड नंबर की तरफ में अब है डाटा मेरा काई खतम हो रहा है मोबाइल का चलो हर्सित जी अब आप नजर में बन गया हो मेरे बी से सुरूप से क्योंकि आप बहुत ही मजह हुए खिलाडी लग रहे हो मुझे कहीं कुछ अनुभव लेके आयो का आप पांच याक्स माइनस छे बताओ इसका जबाब दो कैसे तोड़ेंगे बीच में हां तभी बच्चे बताओ इसमें कैसे हम इसको तोड़ेंगे बीच में देखो इसमें बेटा एक अलग चीज है वो तुम्हें समझना है क्या लाश्ट में माइनस का चिन्द है ना तो बीच वाला जो हम जोड़ के लाते थे वो घटाने पे आएगा यह बात ध्यान देना अगर यहां पर माइनस है तो बीच वाला पदवच्चा जोड़ने पे नहीं आएगा घटाने पे आएगा यानि गुड़ा करने पर तो 36 आए लेकिन घटाने पर बेटा 5 आए कोई दो ऐसी गिंती बताओ जिनको घटाने पर 5 आए गुड़ा करने पर 36 आए जरा सोचो बताओ गुड़ा करने पर 36 आए गटाने पर 5 आए अठारा दूना 36 अठारा मेंसे दूई गटाओ के सो लाएगा चचा हमें 5 लाना है गटा के गटा के पांच लाना है छे का छे में गुड़ा करो 36 लेकिन छे का छे में गटा होगे सुनना मिलेगा लट्डू मिलेगा गलत है 9 का 4 में कर लो दद्धा मुझे लग रहा सही है लो मिल गया 9 के 4 में कर लो बिटा तो 9 का 4 में करोगे तो ये फाइनल में आपका मिल गया मिल गया जो डूण रहा था वो मिल गया चलो तो ये हो जाएगा आपका 6 x का स्क्वायर प्लस 9 माइनस 4 याद रखना ये घटाने के बाद ये आना चाहिए बस यानि उत्तर से कुश्चन आना चाहिए इन्टू x माइनस का 6 ठीक है तो ये 6 x का स्क्वायर प्लस 9 x माइनस 4 x माइनस का 6 अब बेटा इनमें क्या करेंगे हम कॉमन ले लेंगे क्या करेंगे कॉमन ले लेंगे समझ रहे हो ना तो इसमें कॉमन 3 x ले लेंगे बचेगा क्या 2 x प्लस 3 इनमें बेटा माइनस का 2 कॉमन लोगे तो 2 x प्लस का 3 बचेगा एक बात यहां ध्यान दे ना यहां पे हमने कॉमन माइनस का 2 लिया है तो जब माइनस का दो कॉमन लेंगे तो अंदर का चिन पलस हो जाएगा मतलब यह नहीं जरूरी कि माइनस का दो लेने पे हो जाता है मतलब तुम कोई भी नंबर अगर माइनस में कॉमन लोगे तो अंदर का चिन पलस हो जाएगा और फिर जैसे कोश्टक खोलोगे फिर माइनस हो जाएगा ठीक है ये बात ध्यान देना है देखो भाई अभी सेर साहरी वाला मैं पूचूंगा तब बताना अभी नहीं बताओ अभी मैं पढ़ूँगा नहीं अभी रुके रहो बोलूँगा जब तब बताना अभी लिख के रखे रहो मैं पढ़ दूँगा सबका ये आपका अंसर हो गया फाइनल में ठीक है चलो बेटा लिख लो हाँ हाँ सभी अपनी कला का परदर्शन कर ले ना इसको लिख लो स्क्रीन साट ले लिया करो तुरंत आपका थार्ड पार्ट है ये कुश्चन नंबर फोर एकसटाइट टू पॉइंट फॉर क्लास नाइंथ ठीक है उन्तालिस मिनट तो दिख रहा है कलास हो गई लेकिन अभी और चलने दो मत रोको इस कलास को चलने दो धुआ धार हाँ मत रोको अभी मैं पूछूंगा तुम सब लोग बताना रोसन बेटा जो पढ़ा रहे हैं पहले उसे पढ़ लो राजा पहले तीन यक्स का स्क्वायर माइनस का यक्स माइनस का फोर इसमें बताओ मुझे चलो कितना हैगा बताओ जेखो गुड़ा करने पर बारा आए यह बात यहां ध्यान दे ना तीन का तुम चार में गुड़ा करोगे बेटा पहले और मन ही मन जानोगे जैसे मैंने बताया था कोई परकार की गुप्त बिमारी होने पर लोग मन नहीं मन तरपते हैं किसी से नहीं कहते हैं तो वैसे यह गुप्त प्रावलम है यहां पर किसी से नहीं कहना है तीन का चार में मल्टिपल कर लो बारा आएगा वो तुम्हें खुद समझना है कहीं लिखना नहीं है और यहां माइनस है तो घटाने पर यक्स आये यक्स तो आये का नहीं इसका गुडांग काना चाहिए यह वन है गुडांग क्या है वन है बेसिक में पढ़ाया है उन्हें आता बेसिक तो बेसिक पढ़ो पहले क्योंकि यह नाइंथ का पढ़ रहे हो बेसिक नहीं है ठीक है तो बिटा कुल मिलाके गुडा करने पर बारा आए और घटाने पर एक आए हमें ये करना है तो बताओ कोई ऐसा दुई गिंती संकेत कुमार प्रिया सर्मा प्रियंका हिमानसु बर्मा करन मीना, आभी सेक यादो नाब्या गुपता, बियल्पी म्यूजिक राजस्थानी, मनोज सिंग मनोज यादो ठीक है? चलो आई है ट यू और क्या? यसराज सिंग बच्चा तुमारी जिन्दगी भी तुमसे है ट यू कहने लगेगी पढ़ लो पढ़ लो मेरी नजर तुमारे नूपपर है चलो तो यह हो जाएंगे 3 और 4 चाहे तो तुम 4 और 3 कर लो या 3 और 4 कर लो मतलब वही होता है तो यह सुंदर लगेगा जब इसे तुम 4 और 3 करोगे क्योंकि बराबरी का मामला दिखेगा तो बिटाई ये 3x का square ऐसे ही रहेगा minus x की जगापे तुम 4 minus 3 into x minus का 4 कर लोगे बस नीचे उतारते चलो फटा फट तो ये 3x का square minus का 4x और plus का 3x minus का 4 ठीक है चलो ओके है ना सब कुछ ओके एकदम मस्त है अब मुझे इसमें common लेके तुम उत्तर बताओ एक एक बंदा चलो जल्दी चलो बिटा फटा फट बताओ ये आपका chapter खतम होने वाला है वंसी का समझ में आ रहा है हिमानसु बर्मा संजीत कुमार कुछ समझ में आ रहा बिटा आचा ये बताओ मैं थोड़ा तेज तो नहीं बोल रहा हूं अब मुझे इसमें common लेके तुम उत्तर बताओ एक एक बंदा चलो संदी चलो बिटा फटा फटा बताओ कई मैं तेज तो नहीं बोल रहा था नहीं न चलो ठीक है ठीक ठीक है ओके डॉंट वरी देखो बेटा कुछ भी बज जाए आज कलास एक गंटा से कम नहीं होनी चाहिए आज लेट हुआ है मुझे निचोड़ना है उसका लेट जो हुआ है उसको भरपाई करना है इसमें देखो बच्चत यक्स कमन होगा सिर्फ तो तीन यक्स बचेगा माइनस चार बचेगा पेटा इसमें तीन यक्स और चार केवल हैं केले तो इसमें प्लस वन कमन होगा तो तीन यक्स माइनस चार बचेगा तो फाइनल में आंसर 3 x minus 4, जो दोनों में common था, वो एक जगा लिख दिया जाता है, और जो common था, जैसे x और इसका 1, यह answer हो गया, सब को समझ में आया, सबको समझ में आया हाँ अच्छा जितने भी बच्चे हैं जिनको नहीं समझ में आया वो नौ लिख के कमेंट करें मैं देखूं क्या ऐसा भी कोनो गदाहा है कब आई खचर पारटी भी एकायमे हम है कोई ऐसा जिसको समझ में ना आया एक को पैसा देखो अगर प्यार से समझोगे तो सब समझ में आएगा भई वन सिका को बलाक कर दो ये तो बड़ा खतरनाक चीद दिखा रही इनको बलाक कर दो भई बलाक कर दो फटा फट तुरंद इतना डेंजरस चीज यहां पर मत दिखाओ नहीं ते लोग पढ़ेंगे नहीं अगर कोईश्चन में आ जाओ मच्छर गुश गया मुह में रुको पानी पी लेता हूं हजाम हो जाए एक मिनुट रुक जाओ अरे यह पंक्खा चल रहा था सामने से उड़ गया हल गया मुह में मतलब समझ रहो ना अगर भूल चूप से मच्छी मंखर मुह में गुश जाए ना पानी पीलो अंदर चला जाएगा वो निकालने कोशिज मत करो क्यूं हाल तो परेसान होगे काफी देर तक निकले गाया नहीं टाइम बेस्ट क्यों करोगे वो गया चलो तो फाइप नंबर कुश्चन अब शुरू करते हैं है फाइप में भी बेटा क्या करना है गुडनखंड ग्याद करना है क्या करना है आइप नंबर में भी गुडनखंड ग्याद करना है देखो समझो सभी अब कल्पना बैभो समझ में आ रहा है नाब्या गुपता गुडनखंड ग्याद यह कुश्चन में यह कह रहा था हाँ अच्छा तुम लोग को अब समझ में आई बेरी बात जो मैं बोला था चलो ठीक है अच्छा एक बात यह बता और बीच बीच में क्या सभी बच्चे एंसी आर्टी बुक लिए हो अगर किताब लिये होगे तो ज्यादा समझ में आएगा 25% एडवांस में समझ में आता जो किताब लिया है और जो किताब नहीं लिया न उसे समझ में नहीं आएगा